Hello students, welcome to Abhilakshya academy. Abhilakshya academy में आप सभी का स्वागत है और आज हम एक नया टॉपिक reasoning का बिल्कुल ले रहे हैं जो कि syllogism का है। और syllogism जो हम करेंगे वो बिना किसी Venn Diagram के करेंगे। और जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि बिना पेन उठाए, बिना पेन उठाए हम सभी सवालों के सही उत्तर देंगे, बिल्कुल ठीक है। Venn Diagram भी यूज नहीं करना है और पेन भी यूज नहीं करना है सॉल्व करते हुए। बस आपको क्या करना है, स्टेटमेंट पढ़नी है और स्टेटमेंट पढ़ते पढ़ते ही आप उसका सही आंसर भी बता दोगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं कि syllogism के किस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं और उसके बाद हम कॉन्सेप्ट पर ध्यान देंगे और उसको मेथड पर चलते चलेंगे, ठीक है। देखो एक एग्जाम्पल रखा है आपके सामने कि भाई एक स्टेटमेंट दी हुई है आपको। देखो यहाँ पर दो स्टेटमेंट है, all caps are pens, some pens are tables, ठीक है। अब कुछ लोग इसको Venn Diagram के तरीके से करते हैं कि Venn Diagram बना लेते हैं और कुछ और मेथड फिफ्टी हंड्रेड वाले मेथड से करते हैं, ठीक है। लेकिन हम कोई भी ना तो फिफ्टी हंड्रेड वाला मेथड यूज करेंगे और ना ही हम इसमें कोई Venn Diagram यूज करेंगे। लेकिन हाँ, कॉन्सेप्ट समझने के लिए अगर आप सिलॉक्स के रियल मीनिंग को समझना चाहते हो कि सिलॉक्स क्यों आपके एग्जाम में डाला जाता है और इसका मीनिंग क्या है, तो आपको इसको Venn Diagram से समझना पड़ेगा। क्यों, डिटेल में आपको ये जरूर पढ़ना चाहिए, ठीक है। देखो अगर मैं कहूं कि ऑल कैप्स आर पेन्स, ठीक है। अब आप ये कहोगे सभी कैप्स पेन हैं। देखो यहाँ पर ये जो कैप्स और पेन यूज हुए हैं ये कोई भी आर्टिकल हो सकते हैं, ए बी सी डी कुछ भी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको मीनिंग समझना है, इस स्टेटमेंट का मीनिंग क्या है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, इसने कहा कि सभी पेन कैप्स क्या हैं, पेन्स हैं। अगर देखो आपने पिछला जो टॉपिक था Venn Diagram था, अगर आपने वो पढ़ा होगा तो इसको आप बना सकते हो। जैसे इसने कहा सभी पेन कैप्स जो हैं, सभी कैप्स जो हैं वो पेन है, ये एक स्टेटमेंट बोली है, ठीक है। फिर इसने एक और स्टेटमेंट बोली कि कुछ पेन टेबल है। अब कुछ पेन क्या है, वो टेबल है, ठीक है। ये इस तरह की स्टेटमेंट इसने बोली है, ठीक है। अब जरूरी नहीं कि एक ही डायग्राम बने, इन कंडीशन का बहुत सारे डायग्राम बन सकते हैं। मैं आपके सामने बारह तेरह डायग्राम तो ऐसे ही बना दूंगा जो इन स्टेटमेंट को प्रूव करेगा, ठीक है। अभी समझते हैं, एक एक डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आपसे पूछा है, कंक्लूजन पूछा जाता है क्या कि क्या कुछ कैप पेन है, क्या कुछ कैप पेन है, ठीक है। आप कहोगे भाई सारी कैप पेन है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपके मन में सवाल उठते हैं कि भाई यहाँ तो सारे कैप पेन है तो कुछ पेन कैसे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप क्या करोगे, गलत कर दोगे, ठीक है। फिर सब पेन्स are not table, कुछ पेन जो है वो टेबल नहीं है। फिर आप ये कहोगे हाँ ये भी बिल्कुल ठीक है, ये हमारा गलत हो रहा है ना, देखा जाए तो, ठीक है। सभी कैप्स क्या हैं, टेबल्स हैं, सभी कैप्स क्या हैं, टेबल है। हाँ हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, ठीक है। आप ये कहोगे हाँ हो सकती है।
कुछ पेन कैप्स हैं, कुछ पेन कैप्स हैं, आप ये कहोगे भाई हाँ कुछ पेन तो कैप है। Some caps are table, some caps are table, हाँ हो भी सकती है। तो कहीं ना कहीं आपके आंसर इस तरीके से आएंगे अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा। ये असल में कुछ आंसर गलत हैं, ठीक है। अगर इसका सही आंसर आप पता करोगे तो सम कैप्स आर पेन्स बिल्कुल करेक्ट है, some pens are not table ये बिल्कुल गलत है, all caps are tables, all caps are tables ये बिल्कुल गलत है, some pens are caps, some pens are caps बिल्कुल करेक्ट है, some caps are table, some caps are tables ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इस तरह से जैसा मैं आपके सामने कर रहा हूँ, स्टेटमेंट को पढ़ते ही आपको आंसर दे रहा हूँ मैं, तो इस तरह से आप भी कर सकते हो, बस पहले आप इसके कॉन्सेप्ट को समझो, ठीक है। तो स्टार्ट कर, ये क्वेश्चन हम बाद में दोबारा देखेंगे, पहले आप समझते हैं इसके कॉन्सेप्ट को। देखो सिलॉक्स में आपको ये चार तरह की स्टेटमेंट देखने को मिलेगी, लेकिन आज आजकल जो बैंकिंग में क्वेश्चंस आ रहे हैं या किसी अदर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं एसएससी को छोड़कर, ठीक है, उसमें ओनली, ठीक है, only, only for, only if या इस तरह के सेंटेंसेस को यूज किया जा रहा है, एटलीस्ट, एटमोस्ट, इस तरह के सेंटेंसेस को यूज किया जा रहा है, ठीक है। तो उसको हम बाद में करेंगे, पहले इसको कर लेते हैं, पहले ये समझ आ जाएगा तो हम उसको भी आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। तो देखो अगर हम सिलॉक्स, नॉर्मल सिलॉक्स की बात करें तो ये चार तरह की स्टेटमेंट आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, जैसे कि all A are B, some A are B, no A is B, some A are not B, इस तरह की स्टेटमेंट आपको देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूं कि डायग्राम की, अगर मैं बात करूं तो आप अगर इस ऑल ए आर बी को डायग्राम से डिनोट करना पड़े तो आप किस तरह से डायग्राम डिनोट करोगे? आप ये कहोगे भाई एक तो देखो सभी ए बी हैं, तो अगर मैं ये बना दूं और एक और डायग्राम बना देते हैं, एक डायग्राम और बना लेते हैं, तो आप ये कहोगे भाई सभी ए, जितने भी ए हैं दुनिया में वो यहाँ रखे हैं और सभी ए क्या हैं, बी हैं, सभी ए क्या हैं, बी हैं। इस तरह का डायग्राम आप बना पाओगे। और एक डायग्राम और बन सकता है इसके लिए अगर हम बनाना चाहें तो आप ये कहोगे भाई एक डायग्राम ऐसा भी बना लेते हैं जो दोनों के लिए क्या रहे, कॉमन, मतलब इसी में ए हो, ये सर्कल ए का ही है और बी का भी सेम ही सर्कल रहेगा। मतलब अगर मैं इस स्टेटमेंट को प्रूव करने की कोशिश करूं कि ये ऑल ए आर बी किस तरह से बन सकता है, तो मैं कहूंगा भाई एक तो ये डायग्राम बन सकता है, ठीक है, कि सारे के सारे ए ये रहे और वो सारे के सारे बी के अंदर है, ये एक बन सकता है। और एक डायग्राम ऐसा भी हो सकता है कि अगर ये ए और बी के डायग्राम जो सर्कल्स हैं वो बिल्कुल सेम साइज के सेम क्वांटिटी के होते, तब भी आप ये बोल सकते थे कि सभी ए बी हैं, ठीक है। तो ये आप बोल सकते हो एक डायग्राम हम, ये दो डायग्राम हमारे तैयार हो जाते हैं इस स्टेटमेंट के लिए, ठीक। अब दूसरे की बात करते हैं, दूसरे स्टेटमेंट की बात करते हैं। तो दूसरे स्टेटमेंट क्या है, some A are B, some A are B. हमने कहा कि सम ए आर बी है, इसका मतलब ये ए बना लेते हैं हम, एक तो ये आ जाएगा ए का डायग्राम और उसके बाद ये बी का डायग्राम। तो आप ये कहोगे भाई सम ए आर बी, मतलब ए जो है ए का कुछ पार्ट था और उसमें कुछ पार्ट बी का इंटरसेक्ट हो गया। तो इसमें आप ये कहोगे ये कुछ पार्ट ऐसा है जिसमें कुछ ए जो बी है, ठीक है। ये कितना भी हो सकता है, कितना भी परसेंट मैटर नहीं करता, लेकिन अगर कुछ भी है तो आपको इंटरसेक्ट करना पड़ेगा। सम ए आर बी मतलब कुछ ए बी के अंदर है, ठीक है। इतना ही हमें बताया गया। एक तो ये डायग्राम बन गया। क्या और कोई डायग्राम बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। एक डायग्राम इस तरह का भी बन सकता है, ठीक है, कि कुछ ए बी है, मतलब एक यहाँ पर भी डायग्राम बन सकता है। तो ये ए हो जाएगा और ये बी हो जाएगा। तो अगर इस तरह का भी डायग्राम बनता तब भी आप ये कह सकते हो कि कुछ ए बी है, मतलब देखो ये ए के अंदर सारे के सारे बी हैं अगर, तो आप ये बोल सकते हो कुछ ए ऐसे हैं जो बी भी हैं, ठीक है। तो सम ए आर बी इस डायग्राम से ये प्रूव हो जाता है, ठीक है। क्या हम और कोई भी डायग्राम यूज कर सकते हैं? हाँ, देखो अगर मैं यूज करना चाहूँ तो मैं इस डायग्राम को ले सकता हूँ, ठीक है, और मैं इसको दोबारा बना सकता हूँ। देखो यहाँ पर इसका साइज छोटा कर लेते हैं थोड़ा, ठीक है। या ये डायग्राम भी बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है कि अगर सारे के सारे ए बी के अंदर होते तब भी आप ये बोल सकते थे कि कुछ ए बी है, ठीक है। मतलब अगर आप ये, ये शायद आपको ये डायग्राम समझ नहीं आया क्यों ऐसा हो रहा है। देखो मान लेते हैं ये एक बॉक्स है, ठीक है। अगर ये सारा का सारा बॉक्स क्या है, एक सेकेंड, इसको दूसरा बॉक्स बनाते हैं, ठीक है, और इसको फिल कर लेते हैं किसी कलर से, ठीक है। मान लेते हैं मैं ये कह रहा हूँ ये सारा का सारा जो बॉक्स है वो क्या है, रेड है, ठीक है। मैंने कहा कि अगर सारे के सारे ए बी के अंदर होते तो कुछ ए बी बी के अंदर होते। तो अगर मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करूँ तो देखो आपको समझ आएगा कि अगर सारा का सारा बॉक्स रेड है तो मैं ये कहता हूँ ये कुछ बॉक्स, कुछ बॉक्स भी तो रेड ही है। उसी बॉक्स में से कुछ बॉक्स, या ये कहें अगर एक क्लासरूम में स्टूडेंट्स बैठे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो अगर आप ये कह रहे हो कि उस क्लास में सारे स्टूडेंट हैं, तो उसी क्लास में से अगर मैं कुछ स्टूडेंट को बाहर निकालूं तो आप ये कहोगे ना ये जो कुछ आपने बाहर निकाले हैं ये भी तो स्टूडेंट ही हैं। तो इसी तरह से ये है कि अगर सारे के सारे ए बी के अंदर है तो इसका मतलब कुछ ए भी बी के अंदर ही मिलेंगे, उन्हीं सारे ए में से कुछ ए भी बी के अंदर ही मिलेंगे, ठीक है। तो ये हमारा डायग्राम समझ आ गया आपको, ठीक है। उम्मीद है समझ आ गया होगा, नहीं समझ आया तो एक बार आप दोबारा रिवाइंड करो वीडियो को और एक बार दोबारा देखो, ठीक है। उम्मीद है ये समझ आ जाएगा। एक, एक और एग्जांपल हम ले लेते हैं कि मान लो एक, एक जू में जाते हैं हम, तो आप ये कहोगे कि एक जू में सारे के सारे क्या हैं, जानवर हैं, सारे के सारे जानवर हैं, ठीक है। तो अगर उन्हीं जानवरों में जानवरों में से मैं पांच जानवर निकाल लेता हूँ, उसी उन्हीं सब जानवरों में से मैं पांच जानवर निकाल लेता हूँ, तो मैं ये कह सकता हूँ ना ये जो कुछ जानवर मैंने बाहर निकाले हैं ये भी तो जानवर हैं। बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है कि अगर सारे के सारे ए बी हैं या सारे के सारे जानवर जंगल में हैं, ठीक है, तो कुछ जानवर भी आपके जंगल में ही मिलेंगे या जू में ही मिलेंगे, ठीक है। इस तरह से ये डायग्राम बनेगा। और ये वाला भी, ये वाला सेम डायग्राम, ये वाला जो सेम डायग्राम है ये भी आपका रिपीट हो सकता है इसी में, ये वाला ही सेम डायग्राम आपका रिपीट हो जाएगा, ठीक है, ये वाला सेम डायग्राम आपका रिपीट होगा, ठीक है। ये डायग्राम आपके चार डायग्राम बनेंगे, ठीक है। एक तो डायग्राम आपका ये है, ये देखो, एक तो इसका ये रहा, इसका ये रहा, ठीक है। इसका एक डायग्राम ये है, सेकंड डायग्राम इसका ये है, थर्ड डायग्राम ये है और चार डायग्राम ये है। इसका मतलब आपके चार diagram some A R B के लिए बनेंगे, आपके चार डायग्राम आपके सम ए आर बी के लिए बनेंगे, तो ध्यान रखना है इस चीज का आपका, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं नेक्स्ट वाले डायग्राम की या नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट की, तो स्टेटमेंट क्या है आपकी, नो ए इज बी है, नो ए इज क्या है, बी है। तो अगर मैं इसके लिए डायग्राम बनाऊं, अगर मैं इसके लिए कोई डायग्राम बनाऊं, तो आप ये कहोगे भाई नो ए इज बी, मतलब कोई भी ए जो है वो बी नहीं होना चाहिए। तो हमने कहा कि ये क्या है, ये सारे के सारे ए हैं, और अगर मैं बी को बनाऊं तो आप ये कहोगे बी आपको अलग बनाना पड़ेगा, क्योंकि ए और बी इंटरसेक्ट हो ही नहीं सकते किसी भी तरीके से, क्योंकि ए और बी दोनों क्या हैं, अलग अलग हैं। नो ए इज बी, कोई भी ए बी के अंदर नहीं है, तो कोई भी ए बी के अंदर नहीं, कब नहीं होगा, जब ये आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर कर लिया कि कोई भी ए बी के अंदर नहीं है, ठीक है। और कोई डायग्राम बन सकता है क्या? और कोई डायग्राम आपका बिल्कुल नहीं बनेगा। कुछ स्टूडेंट होते हैं भाई बी को इधर रख लो एक और, ये तो फिर क्या समझ सकते हो आप, ठीक है, ऐसा कोई और डायग्राम नहीं बनेगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं इसके बारे में, some A are not B, ये बहुत अच्छी स्टेटमेंट है, इसमें कंफ्यूजन ज्यादा हो जाती है। देखो some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है तो इसका मतलब कुछ ये डायग्राम बन सकता है, some A are not B, some A are not B, तो कुछ ये डायग्राम बन सकता है, सम ए, ठीक है, ये ए है, और अगर मैं some A are not B बनाऊं तो ये वाला क्या आ जाएगा, बी। तो कुछ ए ऐसे हैं जो बी नहीं है, इसका मतलब बी से जो बाहर वाला पार्ट है उस वाली स्टेटमेंट के लिए ठीक आ रहा है, ठीक है। बी से जो बाहर वाला ए का पार्ट है some A are not B, मतलब कुछ ए ऐसे हैं जो बी के अंदर नहीं है। ये बिल्कुल ठीक बन रहा है डायग्राम। और कोई डायग्राम बनेगा क्या? हाँ, ये वाला भी बन सकता है, कुछ ए ऐसे हैं जो बी नहीं है, ठीक है। तो एक डायग्राम और बना लेते हैं।
कुछ ए ऐसे हैं जो बी के अंदर नहीं है, ये बन गया, ठीक है। और कोई डायग्राम? बिल्कुल देखो ये बन सकता है कि इसमें तो ये तो नहीं बन सकता क्योंकि सारे के सारे ए बी के अंदर है, ये भी नहीं बन सकता क्योंकि सारे के सारे ए बी के अंदर है। तो इसने कहा कुछ ए बी नहीं है, तो क्या ये डायग्राम पॉसिबल है, ये वाला? हमने कहा बिल्कुल पॉसिबल है कि अगर कोई भी ए बी नहीं है, अगर कोई भी ए बी नहीं है तो बिल्कुल कुछ ए भी बी नहीं होंगे, some A are not B. मतलब डायग्राम ये भी बनेगा कि अगर ए और बी दोनों अलग अलग होते तब भी आप ये बोल सकते हैं कि कोई कुछ ए बी नहीं है। मतलब एक अगर एक, इसको एक एग्जाम्पल से समझें कि अगर मान लो मैं, मैं एक क्लास में गया और वहां पर अगर मैं बोलूं कि वहां पर सारी की सारी क्या हैं, गर्ल्स हैं, ठीक है। तो अगर मैं कुछ गर्ल्स को खड़ा कर लेता हूँ यहाँ पे, तो मैं ये कह सकता हूँ कि भाई जितनी भी गर्ल्स खड़ी हुई हैं वो क्या हैं, लड़के नहीं है। मतलब अगर मैं ये कहूँ कि अगर कोई भी गर्ल, कोई भी स्टूडेंट, अगर मैं कहूँ कोई भी स्टूडेंट लड़का नहीं है, तो बिल्कुल आप ये कह सकते हो ना कि कुछ जो स्टूडेंट उठाए हैं मैंने वो भी लड़का नहीं होंगे, ठीक है, वो सारी की सारी क्या हैं, लड़कियां हैं। तो इस तरह से आप सब एग्जाम्पल को समझते हो, समझ सकते हो, ठीक है। अगर एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पे, अगर एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पे और मैं कहूँ ये पूरा का पूरा बॉक्स जो है वो ब्लैक कलर का है, पूरा का पूरा बॉक्स क्या है, ब्लैक कलर का है, मतलब ठीक है, या ये कहें ये बॉक्स जो है वो रेड कलर का नहीं है, तो कुछ बॉक्स भी तो रेड कलर के नहीं होंगे। तो इस तरह से आप ये समझ सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद है ये आपको समझ आए होंगे, उम्मीद है आपको ये समझ आए होंगे, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। देखो इसके लिए दो डायग्राम बन सकते हैं, इसके लिए चार डायग्राम बन सकते हैं, इसके लिए एक डायग्राम बनता है, इसके लिए तीन डायग्राम बन सकते हैं। तो अगर कभी भी कोई भी कंफ्यूजन हुई आपको, ठीक है, या कोई किसी भी टॉपिक पे या किसी भी पॉइंट पर आकर आपको ये लगे कि नहीं समझ आया, तो आप एक बार इन डायग्राम को देखना, उम्मीद है आपको ये डाउट क्लियर हो जाए। पहली बात तो आपको डायग्राम बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी किसी भी क्वेश्चन में, चाहे वो कहीं पर भी किसी भी तरह का क्वेश्चन हो। पॉसिबिलिटी में छोटे मोटे डायग्राम बनाने पड़ सकते हैं क्योंकि तीन पॉइंट में पॉसिबिलिटी में खत्म करूंगा, ठीक है। तो इतना ही रहेगा, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं एक बार ये वाला क्वेश्चन देखो। देखो अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन के लिए एक स्टेटमेंट दी हुई थी, वही जो क्वेश्चन पहले वाला है, ऑल कैप्स आर पेन्स। देखो अब अगर मैं इनके इस स्टेटमेंट के डायग्राम बनाने लग जाऊंगा ना तो कहीं ना कहीं बारह तेरह डायग्राम आपके सामने तैयार हो जाएंगे। देखो कैसे, अगर मैं यहाँ पर बनाऊं ऑल कैप्स आर पेन, तो आप ये कहोगे कि सारी की सारी कैप्स जो है वो क्या है, पेन है, ठीक है। सारी की सारी कैप्स क्या है, पेन है। एक तो ऑल वाला डायग्राम एक ये बनता था और एक ऑल वाला डायग्राम कुछ ये बनता था, ठीक है, ये दो डायग्राम बनते थे। अब अगर मैं ये कहूं कि सम पेन्स आर टेबल्स, तो इसको पहले कॉपी कर लेते हैं, इसकी इसकी बार बार जरूरत पड़ेगी।
बार बार जरूरत पड़-, पड़ेगी इसकी, ठीक है। तो ये चार पांच ले लेते हैं इसके डायग्राम, ठीक, इतने ले लेते हैं। चलो अब इसने कहा कि सम पेन्स आर टेबल, कुछ पेन क्या है, टेबल है, कुछ पेन क्या है, टेबल है। तो हमने कहा कुछ पेन टेबल, एक तो ये बन सकता है इस तरह का डायग्राम, मतलब कैप को नहीं लिया हमने, ठीक है, कुछ पेन टेबल है। अब कुछ पेन जब टेबल आप ले रहे थे तो हो सकता है कैप का थोड़ा बहुत पार्ट इंटरसेक्ट हो जाए, ठीक है। उसके बाद हमने देखा हो सकता है सारी की सारी कैप इंटरसेक्ट हो, मतलब सारी की सारी कैप ही टेबल के अंदर भी आ जाए, क्योंकि मैं तो पेन को ही ले रहा हूँ, ये सारा का सारा सर्कल पेन को बता रहा है, लेकिन मैं अंदर भी तो बहुत सारी कहानी चल रही थी कि यहाँ पर कैप थे, तो हमने कहा कि हो सकता है इंटरसेक्ट ना हो, हो सकता है हो जाए थोड़ा बहुत, हो सकता है सारी कैप टेबल के अंदर आ जाए, हो सकता है कि भाई जब आप डायग्राम बना रहे हो तो सारे के सारे पेन ही टेबल के अंदर आ जाए, ठीक है, सारे के सारे पेन ही टेबल के अंदर आ जाए, तब भी तो ये स्टेटमेंट ठीक है ना कि कुछ पेन टेबल है, some pens are table, some pens are table, तो ठीक है। अगर सारे पेन टेबल थे तो कुछ पेन तो टेबल थे ही, वो सेकंड सम ए आर बी वाला थर्ड वाला डायग्राम बनेगा, ठीक है। उसके बाद हमने देखा यहाँ पर फिर से अगर मैं यहाँ कहूँ कि कुछ पेन टेबल है तो यहाँ पर हो सकता है टेबल का पार्ट अंदर आ जाए, तो आप ये कहोगे कुछ पेन टेबल है। हो सकता है और कोई डायग्राम जब अंदर रहा हो तो टेबल इंटरसेक्ट हो जाए कैप के साथ, हो सकता है सारी की सारी कैप ही टेबल के अंदर आ जाए, हो सकता है टेबल यहाँ अंदर आ जाए, क्योंकि ये है तो कहीं ना कहीं पेन ही, तो हमने कहा कुछ पेन टेबल है, ये भी हो सकता था, ठीक है। और हो सकता है कि पेन और टेबल का एक ही डायग्राम बनता, ठीक है, क्योंकि ये वाला डायग्राम भी तो इस तरह का बन सकता था यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि सम ए आर बी में, सम ए आर बी में चार तरह का डायग्राम बने थे, चौथा डायग्राम बिल्कुल कुछ ऐसा ही था, ठीक है, कुछ पेन टेबल है, ठीक है। अगर पेन और टेबल एक, एक ही, एक, एक ही डायग्राम है तो उसमें भी आप बोल सकते थे कि कुछ पेन टेबल है। और भी अगर मैं बात करूं इसमें और ज़्यादा डायग्राम बन सकते हैं, लेकिन अभी इतने ही रहने देते हैं, इधर ले आते हैं। सम पेन्स आर टेबल इस तरह से बन सकता है, ठीक है। पहले इसको कॉपी कर लेते हैं, ज़रूरत पड़ेगी इसकी। देखो कुछ पेन टेबल है, एक तो ये डायग्राम बन सकता है, कुछ पेन टेबल है, कुछ पेन टेबल है, ये भी डायग्राम बन सकता है। अगर सभी पेन टेबल हो तो तब भी कुछ पेन टेबल होते। हो सकता है टेबल कहीं अंदर होता, हो सकता है कि पेन चेयर और टेबल का एक ही सर्कल होता, ठीक है। हो सकता है कि हाँ ये बस इतना ही बनेगा, इतना ही बहुत है, इसको कैंसिल कर लो, यही हो सकते हैं, ठीक है। और भी डायग्राम हो सकता है एक आध मिस हो गया हो, लेकिन इससे इतना फर्क नहीं पड़ता हमें, ठीक है। हमें आंसर देने के लिए इनफ है हमारे पास डायग्राम। अब देखो कोई भी जब स्टेटमेंट कही जाती है, अब समझो syllogism का मतलब क्या है, ठीक है। जब भी कोई स्टेटमेंट आपको बोली जाती है, जब भी कोई स्टेटमेंट आपको बोली जाती है तो उसका डायरेक्ट एक ही मीनिंग नहीं होता है, ठीक है। वो मेरे सेंस पर है कि मैं उस चीज़ को कैसे समझ रहा हूँ। अगर मैंने कोई स्टेटमेंट बोली है, कोई भी स्टेटमेंट, तो हो सकता है कोई एक पर्सन मेरी बात को किसी और वे में लेके चला जाए, कोई सेकंड पर्सन है वो किसी और वे में लेके चला जाए, कोई थर्ड पर्सन है हो सकता है वो किसी और वे में लेके चला जाए, और हो सकता है ये कई वे में चीज़ें अलग-अलग हो जाएं, ठीक है। तो जब भी कोई syllogism का क्वेश्चन होता है तो उसमें दो स्टेटमेंट या तीन स्टेटमेंट या चार स्टेटमेंट, जितने भी स्टेटमेंट हो, तो उसका मतलब ये होता है कि जब भी आपको कोई स्टेटमेंट बोली जाती है तो आप एक ही मतलब नहीं समझें, आप उसके जितने भी वे हो सकते थे उसको थिंक करने के लिए या उसके मतलब निकालने के लिए जितने भी वेज हो सकते थे उन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए आपको इन सभी का आंसर देना है, ठीक है। तो मैंने क्या करा, ये जो स्टेटमेंट दो बोली थी, ठीक, ठीक है, उसको क्या करा, उनको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दिया कि इसका मतलब ये भी हो सकता था, ये भी हो सकता था, ये भी हो गया, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, इस तरह से ये बहुत सारे डायग्राम हमारे तैयार हो गए, ठीक है। तो जो स्टेटमेंट में बोला था मैंने उसको एक वे में ना समझकर मैंने जितने वे उसके एक्सप्रेशन के हो सकते थे वो मैंने सभी एज्यूम करे और उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए मुझे ये कंक्लूजन के जवाब देने हैं। समझ रहे हो syllogism का मतलब क्या है कि केवल आप सीमित नहीं रहोगे किसी एक बात के लिए। अगर आपको कोई भी एक बात बोली जाती है तो उसके हर एक एंगल से आपको वो सोचना है, उन उस सभी एंगल्स को ध्यान में रखते हुए आपको निष्कर्ष बताना है कि किसमें सभी एंगल को सोचते हुए सभी जो चीजें हैं वो सही रहेंगी या गलत रहेंगी, ठीक है। तो हमने क्या करा कि ये स्टेटमेंट थी, डायग्राम बना ली हमने सारे। अब हम कंक्लूजन चेक करेंगे। कंक्लूजन वही करेक्ट होगा, हंड्रेड परसेंट करेक्ट वही होगा जो हंड्रेड परसेंट डायग्राम्स में सही बनेगा। मतलब ये कि जो सभी डायग्राम्स में कंक्लूजन ठीक आएगा वही आपका कंक्लूजन करेक्ट होगा। अगर एक में भी गलत हो गया तो वो हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है, और हमें यहाँ पर केवल हंड्रेड परसेंट ट्रू वाला ही कंक्लूजन करेक्ट करना है, ठीक है। अगर एक भी कंक्लूजन, एक भी कंक्लूजन किसी भी डायग्राम में गलत हो जाता है तो वो इसका मतलब गलत है, वो सत्य नहीं है। सत्य तो हमेशा सौ प्रतिशत होगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसने पहला कंक्लूजन पूछा कि सम कैप्स आर पेन, तो हमने कहा सम कैप्स आर पेन, हाँ बिल्कुल सारे कैप पेन हैं।
तो कुछ कैप भी पेन होंगे, बिल्कुल करेक्ट आ रहा है पहला। सभी में चेक करना है, कुछ कैप पेन है, बिल्कुल, कुछ कैप पेन है, कुछ कैप पेन पेन है, कुछ कैप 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 पेन, ठीक है, सभी में करेक्ट आ रहा है। इसका मतलब हमारा ये जो कंक्लूजन है वो हंड्रेड परसेंट ट्रू है, क्योंकि जितने भी वेज हो सकते थे वो मैंने यहाँ पर ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दिए हैं और उन सभी में वो करेक्ट आ रहा है, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट ट्रू। नेक्स्ट, कुछ पेन टेबल नहीं है, हमने कहा कुछ पेन टेबल नहीं है, इसमें बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। कुछ पेन टेबल नहीं है, ये इसमें भी करेक्ट आ रहा है। कुछ पेन टेबल नहीं है, बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। कुछ पेन टेबल नहीं है, बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। कुछ पेन टेबल नहीं है, नहीं, इसमें तो सारे पेन टेबल हैं, तो कहीं ना कहीं इसमें गलत हो गया। आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गलत करने के लिए तो एक ही कंक्लूजन काफी है और वो हमारा ये कंक्लूजन गलत हो जाएगा, सही नहीं है, ठीक है, क्योंकि इस वाले डायग्राम में ये गलत हो गया। नेक्स्ट, ठीक है, केवल पढ़ने से ही काम हो जाता ना, फिर ये चैप्टर ही ना डाला जाता, क्योंकि कुछ लोग बोलोगे बोलेंगे भाई कुछ पेन टेबल है तो कुछ पेन टेबल नहीं है। सोचते रहो, तुम्हारे सोचने से क्या हो रहा है। यहाँ पे जो ये डायग्राम बन रहे वो ऐसे थोड़ा ना बना रहे हैं हम, ठीक है, तो चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है आप, ठीक है। All caps are tables, all caps are tables, सारे की सारे जो कैप है वो टेबल है, क्या यहाँ पर है? नहीं है, यहाँ पर है? नहीं है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गलत हो रहा है, तो गलत हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखो, कुछ पेन कैप है, कुछ पेन कैप है, क्या कुछ कैप पेन कैप है, कुछ कैप पेन है, कुछ कैप पेन, बिल्कुल कुछ कैप पेन सभी में आ रहा है, कुछ कैप जो है वो पेन है, ठीक है, कुछ पेन कैप है, हाँ बिल्कुल सभी में आ रहे हैं, correct. Some caps are table, some caps are table, some caps are table, correct, some caps are table नहीं है, कम सम कैप्स टेबल, ठीक है, सम कैप्स टेबल, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें गलत हो रहा है, कहीं ना कहीं इसमें गलत हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर केबल और टेबल और कैप जो है वो एक साथ इंटरसेक्ट नहीं हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये भी गलत है। तो इस तरीके से syllogism किया जाता है, लेकिन हम जो मेथड पढ़ेंगे उसमें आपको syllogism बिल्कुल भी आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, Venn Diagram बनाने की भी आपको जरूरत नहीं, केवल आप पेन उठाओगे तो केवल राइट या रॉन्ग लगाने के लिए उठाओगे, ठीक है। तो अभी देखते हैं इसको नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पर क्या किया गया है, एक स्टेटमेंट मैंने रखी है यहाँ पर, और अब उसके लिए आपको सारे के सारे जितने भी कंक्लूजन्स हैं, जितने भी सारे के सारे कंक्लूजन्स हैं वो आपको चेक करने हैं, ठीक है। मतलब ये कि जितने भी कंडीशंस हो सकती हैं इनको सॉल्व करने के लिए, या जितने भी टाइप के क्वेश्चंस क्रिएट हो सकते हैं, ये जितनी भी कंक्लूजन्स क्रिएट हो सकती हैं वो यहाँ पर मैंने सारी रखी हुई हैं, चौबीस चौबीस कंक्लूजन है, उन सभी को हमें ट्राई करना है, ठीक है। अगर आप सभी कंक्लूजन, सभी स्टेटमेंट या सभी टाइप की स्टेटमेंट्स के लिए अगर ये चौबीस कंक्लूजन कर लोगे फिर आपको ये प्रैक्टिस हो जाएगी। मैं रटवा नहीं रहा हूँ आपको बिल्कुल भी, मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ केवल आपको, ठीक है। अब आपको करना कैसे, पहले वो उन चीज़ों का ध्यान रखो। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि अगर स्टेटमेंट अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है, क्या पॉजिटिव होती है? पॉजिटिव कौन सी स्टेटमेंट होती है? दो तरह की स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है। अगर आप देखोगे इसमें तो दो तरह की स्टेटमेंट पॉजिटिव कौन कौन सी थी? ऑल ए आर बी और सम ए आर बी। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें नो या नॉट का यूज नहीं है। और दो नेगेटिव स्टेटमेंट है, कौन कौन सी? नो ए इज बी और some A are not B, क्योंकि इसमें नो या नॉट का यूज हुआ है इसलिए इनको नेगेटिव स्टेटमेंट हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो अगर मैं ये कह रहा हूं कि अगर स्टेटमेंट क्या होगी, पॉजिटिव होगी, तो जितने भी कंक्लूजन्स होंगे नेगेटिव, ठीक है, वो सारे के सारे कंक्लूजन क्या रहेंगे, गलत रहेंगे। ठीक है, एक एग्जांपल समझ लेते हैं इसका कि अगर स्टेटमेंट लिखी है, मान लेते हैं कि ऑल ए आर बी, क्या लिखी है, ऑल ए आर बी, और इसके कंक्लूजन्स अगर मैं मान के चलूं, कंक्लूजन है some A are B, no A is B, all A are B, some B are not A, some B are A, all B are A, ठीक है, और no B is A, some A are not B. ठीक है, मान लेते हैं अगर ये स्टेटमेंट है आपके पास, ठीक है, कितनी स्टेटमेंट है आपके पास, एक ही स्टेटमेंट है, और उसके लिए मैंने आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आठ कंक्लूजन्स लिख कर दिए हैं। तो मैंने पहला पॉइंट ये बताया कि अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है, बिल्कुल ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है आपकी एक, ऑल ए आर बी, तो जितने भी कंक्लूजन्स नेगेटिव होंगे, ठीक है, ए और बी के स्टेटमेंट ए और बी के बारे में है, तो ए और बी के जितने भी कंक्लूजन नेगेटिव होंगे वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, गलत। जैसे नो आ गया यहाँ पर, गलत हो गया, ठीक है, और किसी में नो आ रहा है, बिल्कुल ये नो आ रहा है, इसमें नो आ रहा है, ये गलत हो गया, इसमें नो आ रहा है, ये गलत हो गया। तो जितने भी कंक्लूजन्स नेगेटिव रहेंगे, नो या नॉट का यूज होगा, वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। किस केस में, अगर स्टेटमेंट आपकी क्या है, पॉजिटिव है। ठीक है, ध्यान रखना है आपको। सेकंड पॉइंट की अगर मैं बात करूं, सेकंड पॉइंट की अगर मैं बात करूं, सेकंड पॉइंट है आपके पास, चाहे वो स्टेटमेंट हो चाहे वो कंक्लूजन हो, चाहे वो स्टेटमेंट हो चाहे वो कंक्लूजन हो, आपको एक बात ध्यान रखनी है। जैसे कि अगर मैं बोलूं statement all A are B भी हो सकती है, सम ए आर बी भी हो सकती है, ठीक है, इस तरह की दो स्टेटमेंट हो सकती है। तो कहीं पर भी अगर मैं बात करूं कि इस जगह पर, इस जगह पर कुछ भी नहीं है। जैसे इस ए के आगे तो ऑल है, लेकिन इस बी के आगे ऑल या सम में से कुछ नहीं है, तो यहाँ पर हमेशा आपको क्या एज्यूम करना है कि सम लिखा हुआ है। इसी तरह से सम ए के आगे सम है, यहाँ पर बी के आगे कुछ नहीं है, तो इस जगह पर आपको हमेशा क्या एज्यूम करना है, सम एज्यूम करना है। मतलब ये जिस लेटर के आगे या जिस वर्ड के आगे ऑल या सम में से कुछ नहीं लगा होगा, उस जगह पर आपको हमेशा क्या एज्यूम करना है कि वहां पर हमेशा क्या लिखा होगा, सम लिखा होगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब वो चाहे स्टेटमेंट में ऐसा लिखा हो, चाहे वो कंक्लूजन में, अगर मैं पढ़ूंगा तो हमेशा ऐसे ही पढ़ूंगा। देखो जैसे स्टेटमेंट पढ़ूंगा तो all A are some B पढ़ूंगा मैं, ठीक है। हमेशा लिखना नहीं है, पेन यूज नहीं करना है, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है जहां पर कुछ नहीं होगा वो हमेशा आपको रीड करना है क्या, some, all A are some B. इसी तरह से some A are some B, ठीक है। नेगेटिव तो कटी गई है, उसको छोड़ दो, all A are some B, ठीक है, some B are some A, all B are some A, ठीक है। इस तरह से आपको स्टेटमेंट को भी रीड करना है हमेशा और कंक्लूजन को भी रीड करना है, ठीक है। इसी तरह से आपको ये हमेशा ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो पॉइंट है समझने के लिए, वो लास्ट पॉइंट ये है कि केवल वो स्टेटमेंट के लिए बोल रहा हूँ, केवल क्या स्टेटमेंट के लिए बोल रहा हूं मैं आपको ये बात कि कभी भी कभी भी आपको ये ध्यान रखना है कि स्टेटमेंट में जहां पर भी ऑल लिखा होगा आप उसको ऑल तो बोलते ही हो, बिल्कुल। अगर यहाँ पर ऑल ए आर बी लिखा है तो आप इस ऑल को तो ऑल ही बोलोगे। मैं ये कह रहा हूं कि नहीं, ऑल को आप ऑल तो बोल ही सकते हो, आप उसको जरूरत के हिसाब से सम भी बोल सकते हो। मतलब ऑल तो ऑल है ही, वो तो बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। लेकिन अगर ऑल की जगह मुझे सम यूज करना पड़े तो मैं ऑल की जगह सम को भी यूज कर सकता हूं, मतलब ऑल और सम यूज कर सकता हूं, ठीक है। लेकिन अगर कहीं पर भी स्टेटमेंट में सम लिखा हो, कहीं पर भी स्टेटमेंट में अगर सम लिखा हो तो उसको केवल और केवल सम ही पढ़ सकते हो, आप उसको ऑल नहीं पढ़ सकते, ठीक है। तो सम जैसा है वैसा ही रहेगा, उसको कोई छेड़ नहीं सकता, ठीक है। लेकिन ऑल को ऑल भी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और उसको सम भी पढ़ सकते हैं, जरूरत के हिसाब से उसको देखते रहेंगे, ठीक है। तो अब आ जाते हैं उसी क्वेश्चन पर। तो अब यहाँ पर मैंने आपको स्टेटमेंट दिया है all A are B some B are C. अब इन दो स्टेटमेंट को पढ़कर या जवाब जो अपने को आपको पॉइंट बताएगा उनको देखकर आपको जवाब देना है, और ये जितने भी कंक्लूजन्स आपको लिखे हैं उन सभी को राइट या रॉन्ग करना है, ठीक है। आप चाहे कॉपी पे लेकर लिख सकते हो उसको, ठीक है। हर एक प्रैक्टिस के लिए सभी क्वेश्चंस के लिए ये सही रहेगा हमारे लिए।
ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखो कभी भी, कभी भी आपको क्या करना है, कभी भी अगर क्वेश्चन आए तो आपको स्टेटमेंट से पहले आपको हमेशा कंक्लूजन पढ़ना है। जैसे मैं पढ़ूंगा क्या कि all A are some B, क्या पढ़ूंगा मैं, all A are some B. अब वो चीज जो कंक्लूजन यहाँ पर लिखा हुआ है, जो मुझे चेक करना है, वो मैं स्टेटमेंट में भी वैसा ही पढ़ूंगा। अगर मिल जाएगा तो ठीक है, करेक्ट हो जाएगा, नहीं होगा तो गलत हो जाएगा। तो क्या all A are some B, मैंने कहा था यहाँ पर हमेशा सम पढ़ना है, यहाँ पर क्या लिखा है all A are some B, और यहाँ पर भी है all A are some B. ठीक है, तो इसका मतलब ये वाला करेक्ट आंसर है, इसका मतलब फर्स्ट वाला बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, समझ पा रहे हो आप? ठीक है, next, some B are not A. अगर स्टेटमेंट की बात करें ए और बी की, स्टेटमेंट तो पॉजिटिव है, तो इसका मतलब अगर कंक्लूजन में नॉट लगा हुआ है तो इसका मतलब वो कंक्लूजन नेगेटिव हो जाता है और वो गलत हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, all B are some A, मैं हमेशा सम लगा के पढ़ रहा हूँ, ठीक है, आपको भी ऐसी आदत बनानी है। All B are some A, all B, देखो उसी स्टेटमेंट में देखना है जिसमें ए और बी एक साथ है। तो यहाँ पर क्या है, क्या यहाँ पर ऑल है? हमने कहा नहीं, यहाँ तो सम है। क्या सम को हम ऑल पढ़ सकते थे? नहीं, सम तो जैसा था वैसा ही रहेगा। तो इसका मतलब बी के पास ऑल नहीं है उस जगह पर, तो इसका मतलब ये गलत है। ये क्या पूछ रहा था कि बी के पास क्या ऑल है, ये तो पूछ रहा है ना आपसे कि क्या है ऐसा। हमने कहा नहीं, यहाँ पर बी के पास ऑल नहीं है, यहाँ पर बी के पास क्या है, सम, तो इसलिए गलत हो गया। Next, some A are some B, some A, क्या इस ऑल को मैंने बताया कि सम बोल सकते हैं, तो सम ए बिल्कुल है, आर सम बी बिल्कुल है, तो जैसा वो पूछ रहा है बिल्कुल वैसा है, तो some A are some B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो पांचवा पूछ रहा है आपसे नो ए इज बी, हमने कहा स्टेटमेंट तो भाई पॉजिटिव है, तो ये वाला कंक्लूजन हो जाएगा गलत, नेगेटिव। ठीक, नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन पूछ रहा है, सिक्स्थ वाला कंक्लूजन पूछ रहा है क्या, some A are not B, फिर से नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि स्टेटमेंट हमारी क्या है, पॉजिटिव है। Next, some B are some है, सम बी बिल्कुल सम बी है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कुछ नहीं है तो सम है, some B are some है, ऑल को सम बोल सकते हैं, तो some B are some A है हमारे पास, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एट्थ पर आते हैं, नो बी इज ए, ठीक है, नो बी इज ए, तो क्या ए और बी की स्टेटमेंट तो पॉजिटिव है, इसका मतलब ये गलत हो जाएगा, आठवां भी गलत। ठीक है, तो हमने एट्थ तक कर लिए हैं बिल्कुल राइट रॉन्ग, केवल हमने क्या यूज करा है, पेन, केवल किस लिए, केवल राइट रॉन्ग करने के लिए, कोई Venn Diagram यूज नहीं करा है, कोई और यहाँ पर क्वेश्चन पे हम कुछ नहीं लिख रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको इस चीज का। चलो next, all B are some C, ठीक है, अब किसका कंक्लूजन आ गया, बी और सी का, तो जिसमें बी और सी एक साथ होंगे केवल उसी कंक्लूजन पर नजर रखनी है, ऊपर वाले पर कोई नजर नहीं रखनी है। ठीक है, चलो।
All B are some C, क्या यहाँ पर बी के पास ऑल है? हमने कहा नहीं, यहाँ तो सम है और सम को आप बदल ही नहीं सकते, इसका मतलब नाइन्थ गलत हो जाएगा आपका। ठीक, नेक्स्ट टेंथ की अगर मैं बात करूं, टेंथ पूछ रहा है नो बी इज सी, हमने कहा no B is C, statement तो पॉजिटिव है, इसका मतलब टेंथ गलत हो जाएगा, नो बी इज सी गलत है। नेक्स्ट इलेवेंथ की अगर मैं बात करूं, some B are not C, फिर से नेगेटिव है, ये गलत हो जाएगा। Next some B are some C, some B are some C बिल्कुल जैसा चाहिए था वैसा मिल गया। नेक्स्ट नो नेगेटिव हो गया, बिल्कुल स्टेटमेंट पॉजिटिव है। Fourteenth some C are some B, some C बिल्कुल सम सी है यहाँ पर, हाँ बिल्कुल सम बी है यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट है ये। ठीक है, next fifteenth all C are some B, क्या सी के पास यहाँ पर ऑल है? हमने कहा नहीं, सी के पास तो सम है और सम को आप ऑल कर नहीं सकते, इसका मतलब ये फिफ्टींथ गलत हो जाता है। ठीक है, यहाँ तक समझ आया। सिक्सटींथ पर आते हैं, some C are not B, some C are not B, statement positive है, ये गलत हो जाता है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर सिक्सटीन तक कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट सेवनटीन्थ की अगर मैं बात करूं तो किसके बारे में पूछ रहा है, ए और सी। अब हमने देखा कि ए और सी अलग अलग स्टेटमेंट में, ए यहाँ पर है और सी यहाँ पर है। ठीक है, ए कहाँ पर है, ये है और सी यहाँ पर है, मतलब दोनों अलग अलग स्टेटमेंट में है। तो स्टेटमेंट अगर अलग अलग होगी तो आप जवाब कैसे दोगे? ठीक है, हमें तो एक स्टेटमेंट चाहिए, क्योंकि मैंने आपको कहा है कि जिस भी कंक्लूज जो भी कंक्लूजन जिस जिसके बारे में पूछता है वो एक ही स्टेटमेंट में होने चाहिए। तो अगर दो अलग स्टेटमेंट में है तो कोशिश करनी है आपको एक नई स्टेटमेंट बनाने की, और नई स्टेटमेंट की कंडीशन क्या है वो देखो कि भाई दोनों ही स्टेटमेंट में एक element, at least one element, one element at least, तो वो उस पे आएगा कॉमन वाले पे, वन एलिमेंट इज कॉमन. दोनों ही स्टेटमेंट में एक एलिमेंट जरूर कॉमन होना चाहिए। मतलब ये कि अगर यहां पर बी है तो दूसरे में भी एक बी होना चाहिए, या यहां पर पेन है तो यहां दूसरे में भी पेन होना चाहिए। ठीक है, तो मैं ये कह रहा हूं दोनों ही स्टेटमेंट में क्या एक ना एक एलिमेंट कॉमन होना चाहिए, और ये जरूरी नहीं कि एक इधर होगा तो एक इधर होगा, नहीं, क्रॉस में जरूरी नहीं है, कहीं पर भी हो दोनों ही स्टेटमेंट में एक एलिमेंट कॉमन होना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा है तो फिर सेकंड कंडीशन है, ठीक है, कि at least at least one B या वन कॉमन एलिमेंट, should have all और नो। ठीक है, मतलब ये कि जो वो कॉमन एलिमेंट था, वो जो कॉमन एलिमेंट था, इनमें से एटलीस्ट का मतलब है कम से कम, कम से कम एक के पास तो हो, दोनों के पास होगा चलेगा। ठीक है, तो इसने कहा कि जो कॉमन एलिमेंट है बी, उनमें से किसी भी एक के पास या दोनों के पास ऑल या नो होना चाहिए, नो ऑल या नो होना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर ये जैसा जैसा था, अगर ए के साथ ऑल है तो ऑल ही रहेगा, ठीक है, सी के साथ सम है तो सम ही रहेगा और एक स्टेटमेंट बन जाती। लेकिन यहाँ पर बी कॉमन तो है, यहाँ पर बी कॉमन तो है, लेकिन किसी भी बी के पास ना तो ऑल है और ना ही नो है। तो अगर ऐसा है तो ये दोनों स्टेटमेंट ज्वाइन नहीं होंगी, मतलब ए और सी ज्वाइन नहीं होंगे। और जब कभी भी कोई स्टेटमेंट ना बने ज्वाइन करने पर, तो इसका मतलब वो सारे के सारे कंक्लूजन क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे उन एलिमेंट्स से रिलेटेड। जैसे ए और सी ज्वाइन नहीं हुए तो यहाँ पर ए और सी से रिलेटेड जितने भी कंक्लूजन्स थे वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, गलत। अब उसमें चाहे पॉजिटिव हो, उसमें चाहे नेगेटिव हो, चाहे इसका ए इधर लिखा हो, सी इधर लिखा हो, सी इधर लिखा हो, ए इधर लिखा हो, फर्क नहीं पड़ता कोई भी। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको कि देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जिसमें ज्वाइन होने वाला होगा। ठीक है, all A are some B, all B are some C. ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो पहले पढ़ो all A are some B, हमने कहा ठीक है all A are some B बिल्कुल करेक्ट है ये फर्स्ट वाला। ठीक है, नेक्स्ट देखोगे some B are not A, हमने कहा नेगेटिव है ये क्योंकि स्टेटमेंट तो पॉजिटिव है। All B are some A, देखो सेकंड वाले में ऑल बी नहीं देखना है क्योंकि वो कंक्लूजन ए और बी का है, तो केवल फर्स्ट वाली स्टेटमेंट में देखना है, और उस जगह पर बी के पास ऑल नहीं है, वो सम है यहाँ पर, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। ठीक है, next some A are some B, some A are some B, ये बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट देखो नो ए इज बी, ये नेगेटिव है, नेगेटिव नो, ये भी नेगेटिव है। ये सिक्स्थ सेवेंथ देखेंगे some B are some A, some B are some, ये बिल्कुल करेक्ट है, बी के पास सम है, ए के पास भी सम है, ऑल को तो सम बोल ही सकते हैं। एट्थ नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि नो है यहाँ पर। ठीक है, नाइन्थ की अगर मैं बात करूं तो all B are some C, all B are some C, ये बिल्कुल करेक्ट है, all B are some C, जो चाहिए था वो मिल गया। Tenth no B is C negative है क्योंकि यहाँ पर स्टेटमेंट पॉजिटिव है। ठीक है, नेक्स्ट इलेवेंथ की अगर मैं बात करूं फिर से नेगेटिव है। Twelfth some B are some C, some B बिल्कुल ऑल को सम बोल सकते हैं, some B are some C, ये बिल्कुल करेक्ट है।
Thirteenth, no C is B, गलत, नेगेटिव है ये। Fourteenth, some C are some B, some C are some B, some C बिल्कुल सम सी है, सम बी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सम होता ही है और ऑल को सम बोल ही सकते हैं, तो इसका मतलब some C are some B बिल्कुल करेक्ट है। Next, all C are some B, क्या सी के पास ऑल है? नहीं, यहाँ पर तो सम है और सम को आप ऑल बोल नहीं सकते, ये गलत। सिक्सटींथ नेगेटिव है। सेवनटीन पर आते हैं, ए और सी के कंक्लूजन पूछ रहे हैं, तो हमने कहा ठीक है ए और सी को अगर मैं ज्वाइन करूं तो हमने कहा बी और बी दोनों कॉमन होने चाहिए, बिल्कुल कॉमन है, और दोनों में से किसी भी एक बी के पास ऑल या नो होना चाहिए, और यहाँ पर बी के पास ऑल है, इसका मतलब ज्वाइन हो जाएगा। कैसे? जो ए के साथ है वो ए के साथ रहेगा, ऑल ए, और जो सी के साथ है मतलब यहाँ पर सम है जो कि लिखते नहीं है, तो स्टेटमेंट बनेगी क्या? All A are some C, इस तरह की कोई स्टेटमेंट बनेगी हमारी, और उसको देखते हुए हम ये चेक करेंगे, all A are some C, all A are some C बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट नेगेटिव है क्योंकि स्टेटमेंट तो हमारी पॉजिटिव बनी है। नेक्स्ट भी नेगेटिव है, नाइनटीन्थ। ट्वेंटी पर आते हैं, some C are some A, some C are some A, all C are some A, all C तो नहीं है यहाँ पर, बिल्कुल गलत है। ट्वेंटी टू नेगेटिव है, और twenty three some A are some C, some A, A को सम बोल सकते हैं, some A are some C बिल्कुल करेक्ट, और लास्ट वाला नेगेटिव है। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये करना है, ध्यान रखना है बस इतने जो जो तीन पॉइंट बताए हैं और एक ज्वाइनिंग वाला पॉइंट बताया है, वो 80% आपके सिलॉक्स को कंप्लीट करेगा। ठीक है, तो ध्यान रखना है इस चीज का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो statement all B are some A, all B are some C. अगर मैं बात करूं, चेक करते हैं इसको, all A are some B, हमने कहा ठीक है ऑल ए तो नहीं है यहाँ पर, गलत हो जाता है। Some B are not A, negative है क्योंकि यहाँ पर स्टेटमेंट तो पॉजिटिव है। All B are some A, all B are some A, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि जैसा पूछा गया वैसा ही हमें मिल गया, करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल। Next some A are some B, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि सम ए है और सम बी है, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट नेगेटिव है, नो ए is B तो बिल्कुल गलत है। ठीक है, नेक्स्ट नेगेटिव है, फिर से negative. Seventh some B are some A, some B बिल्कुल, सम ए बिल्कुल जैसा था मिल गया। एट्थ नेगेटिव है, यहाँ तक एट्थ तक कंप्लीट हो गया। नाइन्थ देखते हैं, all B are some C, all B are some C बिल्कुल करेक्ट है, जैसा पूछा था वैसा मिल गया। नेक्स्ट नेगेटिव है, नेक्स्ट नेगेटिव है। ट्वेल्थ पर आते हैं, some B are some C, some B some C बिल्कुल करेक्ट है। Next negative. Fourteen some C are some B, some C are some B, ये बिल्कुल करेक्ट है। Fifteenth all C are some B, all C यहाँ पर सी के पास ऑल नहीं है, सम है और सम को आप ऑल बोल नहीं सकते।
सिक्सटीन की बात करते हैं, some C are not be negative. Seventeen all A are some C, all A are some C. अब देखो ए और सी की बात कर रहा है वो, ठीक है, ए और सी की, तो ए और सी को अगर ज्वाइन करना है तो हमने कहा कि बी कॉमन होना चाहिए। कि मैंने क्या कहा था आपको, बी क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। और बी अगर कॉमन है, बी अगर कॉमन है तो बी के किसी भी एक बी के पास ऑल या नो होना चाहिए। तो हमने कहा दोनों के पास है चलेगा, तो इसका मतलब बी कॉमन है तो ए के साथ क्या है यहाँ पर, सम है, तो स्टेटमेंट बनेगी some A are some C, इस तरह की स्टेटमेंट बनेगी आपकी, क्योंकि ए के साथ यहाँ पर सम था तो सम ही रखा और सी के साथ तो सम है ही, यहाँ पर लिख नहीं रहे हैं वो बात अलग है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, तो all A are some C गलत हो जाएगा क्योंकि ए के पास ऑल नहीं है। Some A are not C negative, no C is a negative. Some C are some A, some C some A बिल्कुल करेक्ट है। All C are some A, C के पास ऑल नहीं है, नेगेटिव हो गया। Next some A are some C, some A are some C ये बिल्कुल करेक्ट, और ट्वेंटी फोर्थ बिल्कुल गलत क्योंकि नेगेटिव है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब देखो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है all A are some C, ठीक है, और ऑल ए आर बी। तो यहाँ पर अब देखो किस तरह से ऑल ए आर सी, पहले देखो उसने सबसे पहले ए और सी का ही पूछ लिया है, ठीक है, स्टेटमेंट मतलब ए और सी की दे दी है और ए और बी की नीचे दी है, कोई बात नहीं। All A are some B, all A are some B बिल्कुल करेक्ट है ये। Some B are not a negative क्योंकि ए और बी की स्टेटमेंट पॉजिटिव है। All B are some A, all B नहीं है यहाँ पर, गलत। Some A are some B, some A are some B बिल्कुल correct, negative negative. Seventh some B are some A, some B are some A बिल्कुल correct. No B is a negative, ठीक है, इतना हमारा हो गया। नेक्स्ट बी और सी की बात करें, बी और सी की इस बार स्टेटमेंट हमारे पास नहीं है, तो बी और सी की अगर स्टेटमेंट बनाए तो बिल्कुल बन जाएगी क्योंकि ए कॉमन है, कॉमन एलिमेंट है ही हमारे पास, और कॉमन एलिमेंट के पास ऑल या नो भी है, मतलब ऑल है हमारे पास। तो स्टेटमेंट बनेगी some C, some C are some B, some C are some B, इस तरह की स्टेटमेंट बनेगी, ठीक है। तो all B are C, all B के पास ऑल नहीं है। No B is C negative, negative क्योंकि स्टेटमेंट हमारी क्या बनी है, पॉजिटिव बनी है। यहाँ पर twelfth some B are some C, some B are some C, ये बिल्कुल करेक्ट है। थर्टींथ नेगेटिव है। फोर्टींथ की अगर मैं बात करूं तो some C are some B, some C are some B बिल्कुल ठीक है। Fifteenth all C are some B, all C, all C तो नहीं है, ठीक है। Next negative all A are C. Seventeenth की बात करें, ए और सी की बात कर रहे तो ए और सी पर आ जाओ फिर इस वाली स्टेटमेंट पर।
All A are some C बिल्कुल करेक्ट है, जैसा था वैसे ही मिल गया। और next negative, next negative, some C are some A, some C are some A बिल्कुल करेक्ट है, दोनों के पास सम सम था। All C are some A, C के पास यहाँ ऑल नहीं है, गलत। No A is C negative, some A are some C, some A बिल्कुल, सम सी बिल्कुल, some C are not a negative. तो इस तरह से आप क्वेश्चन कर सकते हो। मतलब इतनी फास्ट स्पीड आपकी हो जाएगी इसको करने की कि आपको केवल कंक्लूजन पढ़ना है, उसको रीचेक करना है आपको कहाँ पर, केवल स्टेटमेंट में, और चेक करने के पर आप, आपको पता चल जाएगा कि ये सही है या गलत। पेन केवल आप उठाओगे तो केवल राइट या रॉन्ग करने के लिए उठाओगे, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, all C are some B, all C are some है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले ए और बी की बात करते हैं। अब देखो ए और बी की स्टेटमेंट यहाँ पर नहीं गिवन है और कंक्लूजन पूछ लिया उसने ए और बी का, तो पहले ए और बी की स्टेटमेंट बना लो। बिल्कुल सी सी कॉमन है तो यहाँ पर स्टेटमेंट बन जाएगी सम बी, बी के पास सम है, आर सम ए, तो यहाँ पर some B are some A बनेगी। सेकंड वाले के आगे हम सम लिखते नहीं है, केवल बोलते हैं, ठीक है। चलो all A are some B, all A are some B नहीं, बिल्कुल ए के पास ऑल नहीं है। Next some B are not A, गलत, नेगेटिव है। All B are some A बिल्कुल गलत है। Some A are some B बिल्कुल सही है, some A are some B, ठीक है। नेक्स्ट नेगेटिव है, नेगेटिव है। Some B are some A, some B are some A, ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट नेगेटिव है, इतना हमने कर लिया है। अब नेक्स्ट देखो all B are some C, अब देखो बी और सी पर आ गया, तो यहाँ पर बी के पास ऑल नहीं है, गलत। Next negative, next negative. Some B are some C, some B some C बिल्कुल correct. No C negative, some C are some B, some C बिल्कुल, सम बी ये बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। Next all C are some B, all C are some B ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट नेगेटिव, ठीक है, इतना हमारा हो गया। अब आ जाते हैं सेवनटीन्थ पर, all A are some C, एक स्टेटमेंट है हमारे पास, तो यहाँ पर ए के पास ऑल नहीं है, गलत हो गया क्योंकि यहाँ पर ए के पास सम है। Some A are not C गलत, negative, negative. Some C are some A, some C बिल्कुल ऑल को सम बोल सकते हैं, सम ए है ही हमारे पास। All C are some A, all C भी है हमारे पास, सम भी है A. No A C negative, some A are some C, some A are some C बिल्कुल करेक्ट, और लास्ट वाला नेगेटिव। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चंस को कर सकते हो, मतलब ये केवल आपको प्रैक्टिस के लिए करा रहा हूँ, ठीक है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो फिर हम नेगेटिव स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे, जब नेगेटिव स्टेटमेंट्स कंप्लीट हो जाएगी फिर हम आइदर और के केसेस को पढ़ेंगे, और उसके बाद फिर सीधा हम जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो रिसेंटली अभी टीसीएस के पैटर्न पर आ रहे हैं वो क्वेश्चंस को ट्राई करेंगे और आपकी प्रैक्टिस अच्छे से करा देंगे, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल लास्ट वाला टाइप है।
यहाँ पर है देखो ऑल सी आर सम बी, और यहाँ पर कंक्लूजन है ए और बी का, तो ऑल ए आर बी, तो ए और बी की क्या स्टेटमेंट है हमारे पास, हमने कहा बिल्कुल यहाँ पर बनानी पड़ेगी, क्यों, क्योंकि ए नीचे वाले में है और बी ऊपर वाले में, तो लेकिन सी सी तो कॉमन है, दोनों का एलिमेंट जो कॉमन है और उस कॉमन एलिमेंट के पास किसी भी एक के पास सी मतलब ऑल है हमारे पास, ऑल या नो में से चाहिए, ऑल है, तो इसका मतलब स्टेटमेंट बनेगी क्या, तो अब ऑल से शुरू कर लेते हैं, ऑल ए आर बी, इस तरह की स्टेटमेंट बनेगी और इसको रीचेक करेंगे, all A R B correct है बिल्कुल। नेक्स्ट नेगेटिव है, ऑल बी आर सम ए, बिल्कुल गलत है क्योंकि बी के पास ऑल नहीं है यहाँ पर। Next some A are some B, some A are some B, ये बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Next no A is B negative, फिर negative, some B are some A, some B are some A बिल्कुल करेक्ट। देखो हम स्पीड से इसलिए चल रहे हैं क्योंकि केवल हमें राइट और रॉन्ग ही करना है, ठीक है। अगर आपको ये सब नहीं समझ रहा है एक बार दोबारा वीडियो को देखो, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है कि कैसे करके चलना है, ठीक है। और अगर फिर भी डाउट होता है कमेंट जरूर कर देना भाई, ठीक है। नेक्स्ट देखो नो गलत नेगेटिव हो गया। नेक्स्ट देखो कि ऑल बी आर सी, अब बी और सी के बारे में पूछ रहा है और बी और सी की स्टेटमेंट हमारे पास है, ये रही, ठीक है। All B are some C, हमने कहा बी के पास ऑल नहीं है, गलत हो गया। नो बी इज सी गलत, बी आर नॉट सी गलत, some B are some C, some B are some C, some B है यहाँ पर, सम सी है यहाँ पर, बिल्कुल। Next negative, some C are some B, some C some B बिल्कुल है, ठीक है। All C are some B बिल्कुल, सी के पास ऑल था यहाँ पर। Some C are not B गलत, नेगेटिव हो गया, ठीक है। नेक्स्ट 17 के ऊपर आते हैं, ए और सी के बारे में बात कर रहे हैं, इसका मतलब सेकंड वाली स्टेटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। All A are some C बिल्कुल करेक्ट क्योंकि ए के पास ऑल है और सी के पास सम है। Next negative, next negative, some C are some A, some C are some A, ये बिल्कुल करेक्ट है। All C are some A, all C नहीं, सी के पास यहाँ पर ऑल नहीं है। नेक्स्ट नेगेटिव है, some A are some C, some A बिल्कुल ए के पास, ए को सम बोल सकते हैं, ऑल को सम बोल सकते हैं, और ये लास्ट वाला नेगेटिव। तो इस तरह से आपको ये करने हैं, ठीक है। अगर इनकी प्रैक्टिस आप कर लोगे ना, एक बार आप इनको क्या करोगे, ये सारे के सारे 24 के 24 कंक्लूजन कॉपी में लिखना, फिर एक एक क्वेश्चन को जब यहाँ पर लिखे हैं उसको आप करना दोबारा दोबारा और फिर आंसर खुद चेक करना। अगर कहीं पर गलती हो रही तो कहीं ना कहीं आपने समझने में गलती करी है, उसको दोबारा समझना, दोबारा से वीडियो देखना, फिर आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। तो इनको क्या करोगे आप, 24 के 24 कंक्लूजन एक पेज पर लिखना, फिर उसके बाद हर एक क्वेश्चन के जो यहाँ पर लिए उसके लिए राइट रॉन्ग लगाना, फिर दोबारा एक लाइन खींच लेना वहां पर, फिर दोबारा राइट रॉन्ग लगाना एक नए क्वेश्चन के लिए। तो इस तरह से फिर आपको वीडियो से चेक करना कि क्या मेरे आंसर सही आ रहे हैं, क्या जो मैंने समझाया है वो आपको समझ आया है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये करना है। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, केवल पॉजिटिव स्टेटमेंट्स तक, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे नेगेटिव स्टेटमेंट्स, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे आइदर और का केस। और जब ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी फिर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आ, पेपर पर आ जाएंगे, और वो सब खत्म करने के बाद फिर हम पॉसिबिलिटी के केसेस को भी देखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, और अगर आपको आज की क्लास समझ आई है, पसंद आई है तो सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी डाउट है, वीडियो दोबारा देख लेना, और नहीं है तो फिर आप अगर क्लियर नहीं होता तो आप कमेंट करें, उसका जवाब आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो मिलते हैं आप, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।